शहर की हलचल से दूर एक छोटे से गांव सोहिलपुर में आपका स्वागत है, जहां समय तो बहुत ही धीमी गति से चलता है, लेकिन यहां का जीवन बहुत ही सरल है और खुशियों से भरा हुआ है। कृषि इस गांव का मुख्य आधार है और यहाँ के लोग फसल को अच्छी और प्रचुर मात्रा में उत्पन्न करने के लिए बहुत ही कड़ी मेहनत करते हैं। यह आप देख सकते हैं कि यह फसल जो है ताल में बोई गई है, जहाँ पर बरसात के सीजनों में कभी-कभी फसलें डूब जाती हैं, बाढ़ से नुकसान हो जाता है। यहाँ के लोग बहुत ही मेहनती हैं और अपना भोजन खुद उगाते हैं और ज़मीन से इनका गहरा नाता है। यह नदी छोटी सरयू नदी के नाम से जानी जाती है और यह घाघरा नदी से निकलती है, इसलिए इसका नाम छोटी सरयू पड़ा है और यह तमसा नदी की सहायक नदी बन जाती है। इसमें हमेशा पानी नहीं होता है। बरसात के सीजनों में जब पानी होता है तो यह मछली पकड़ने और फसलों को सिंचाई के काम में इसका उपयोग किया जाता है। और अब हम पहुंच गए हैं ताल नर्जा में, जो मछली के लिए दूर दूर तक जाना जाता है और इसे ताल या झील भी बोल सकते हैं, क्योंकि झील और ताल दोनों का पानी ठहरा हुआ ठहरा हुआ होता है और इसका भी पानी ठहरा हुआ होता है। और यहाँ पर मछली उत्पादन बहुत अधिक मात्रा में होता है और इस ताल में कौलगट्टा भी उत्पन्न होता है, जो कमल के फूल से निकलता है। यह इस ताल के कारण यहाँ का भूमिगत जल मेंटेन रहता है, जिसके कारण यहाँ इस गांव के भूमिगत जल की कमी नहीं होती है। और यह ताल बहुत एरिया कवर करता है, जिस कारण यह पशुओं के चरागाह का भी काम करता है। हम आ गए हैं गांव के प्राइमरी पाठशाला में, जो हमारे संविधान के आर्टिकल 21 फर्स्ट के ए के अनुसार हमें शिक्षा का अधिकार है, जहां 6 से 14 वर्ष के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा दी जाती है। और हमारे संविधान के अनुसार यहाँ भी एक प्राइमरी पाठशाला है और इसके ग्राउंड में बच्चे खेल भी खेलते हैं।
संविधान के आर्टिकल 45 के अनुसार छः वर्ष से कम आयु के बच्चों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान है, जिसके कारण यहाँ पर आंगनवाड़ी केंद्र का स्थापना की गई है, जो प्राइमरी स्कूल के बगल में ही स्थित है। प्रधानमंत्री सड़क योजना के अंतर्गत बनी यह सड़क इस गांव को ज़िले से कनेक्ट करती है और यहाँ के लोगों के लिए व्यापार और यातायात को सरल और सुविधाजनक और सुगम बनाती है और भी शहरों से इस गांव को जोड़ती है। यह इस गांव का बहुत ही प्राचीन मंदिर है और इसके बगल में ही यहाँ पर मार्केट लगती है, जो यहाँ के एरिया की सबसे बड़ी मार्केट है। पशुपालन भी करते हैं और पशुओं के द्वारा अपने लिए दूध, दही और क्रीम का उत्पादन करते हैं। और यह गांव जो है पूरे वर्ष हरा भरा रहता है। यहाँ पर तरकुल के पेड़ बहुत अधिक मात्रा में हैं, जिसके कारण बहुत सारे जूस भी निकाले जाते हैं, तरकुल के जूस भी निकाले जाते हैं और तरकुल खाने के भी काम आता है। और इसके हरियाली होने का कारण है कि इसके बगल में जो ताल है बहुत बड़ी एरिया कवर करता है और इसमें हमेशा पानी रहता है, जो इस गांव को हरियाली और यहाँ के पशुओं के लिए चरागाह का काम करता है। तो हमारे वीडियो में आप ज़रूर बताइएगा कि इस गांव में आपको सबसे अच्छा क्या लगा और इस गांव की सबसे अच्छी बात क्या है। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे साथ बने रहिए। और अब हम मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।